नमस्कार दोस्तो टेक्निकल मस्ती चैनल पर आज सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में दो ऐसे 5G स्मार्टफॉन लेके आया हूँ जो कि जब लॉंच हुए तो इनका प्राइज काफी ज़्यादा था लेकिन अभी सेल के अंदर इनका प्राइज हो गया है काफी ज स्मार्टफॉन आपके लिए रहेगा सबसे बैस्ट तो सैमसंग गेलेक्सी ए 14 5G वेस वेरेंट लॉंच हुआ था लगबग 16,000 रुपे के आसपास लेकिन आज के टाइम आप इसका वेस वेरेंट पर्चेस कर पाऊगे मात्र 9999 रुपे में 6GB 128GB वेरेंट पर्चेस कर ये भी लगबग 16,000 रुपे की रेंज में लॉंच हुआ था लेकिन आज के टाइम इसका जो वेस वेरेंट है 8GB RAM 128GB के इंटरनल इस्टोरेज के साथ 12,999 रुपे का मिल रहा है और बैंक ओफर में आपको SBI क्रेडिट या डेविट कार्ड द्वारा 1250 रुपे का डिसकाउं का जो बॉक्स है काफी ज्यादा मोटा है ऐसा क्यों है अभी आपको वीडियो में आगे पता लग जाएगा सैमसंग का वाइट कलर का बॉक्स आता है जिस पर मोबाइल का फ्रंट और रियर लुक का डिजाइन आपको देखने को मिल जाता है जबकि पोको में आपको कहीं भ लाता रहता हूं तो सुरुवात हम करेंगे सैमसंग गेलेक्सी एफोटीन से तो इसका बॉक्स हमने अन्बॉक्स कर दिया है इसमें आपको एक मिनी बॉक्स उपर की साइट चले जाता है दोस्तों है भी लग रहा है इस पर सिमेजेक्टर पेन है और इस बॉक्स के अंदर ह गया है और ना आपको चार्जर अडप्टर दिया गया वह आपको अलग से परचेस करना पड़ेगा वहीं पर पोको एक्स नियो में आपको सबसे उपर एक मिनी बॉक्स नजर आता है इस बॉक्स के पीछे की साइड लगी है सेमेजेक्टर पिन और अंदर आपको मिल जाता एक 33 वोट का फास्ट चार्जर जो कि मोबैल को काफी फास्ट चार्ज करेगा आदे गंटे में 50 परसेंट चार्ज कर लेगा ये फॉन को यूस्वी के विल आपको इसमें टाइप A to टाइप C मिलती है लेंध और क्वाल्टी भी बढ़िया दी गई है अब आते है स्मार्ट फोन्स पर तो दोनों स्मार्ट फॉन का फ्रांट लूक देखिए सबसे पहला अंतर साइज का है दोस्तो साइज में काफी बड़ा है सेमसंग का स्मार्ट फॉन Poco X6 नियो के मुकाबले इनन फील ज्यादा कमफरडेवल हमें Poco X6 नियो ही लगेगा हाथ में क्योंकि ये ज् डिस्प्ले के साथ आता है Samsung और यह आता है पंचोल डिस्प्ले के साथ दोनों की पावर को मैंने एक साथ ओन किया था Samsung काफी फास्ट ओन हो गया अब बैक पैनल देख लेते हैं एक बार तो प्लास्टिक पॉली कार्बिनेट बॉड़ी मिलती है दोनों स्मार्टफोन के बैक स सबसे पहले सेमसंग का बैक पैनल देखिए यहां पर आपको करीब से दिखाएं तो हलके से रिजिस पील हो रहे हैं इसके बैक साइड में यह साउंड आप सुन रहे होंगे दोस्तों लाइने एंप बारी बारी सी जिन पर रिजिस हैं जिन पर ग्रिफ अच्छी बन जाएगी प्लस स्क्रेच इस भी कमाएंगे वही पर जो पोको एक्सिक्स नियो है इसमें आपको नॉर्मल मैट फिनिसिंग देखने को मिलती है जहां फिंगर फिंट इतने विजिवल नहीं होते है नीचे आपको 5G की ब्रांडिंग दिखेगी जोना स्मार्टफोन की कैमरा मेडूल क देखे यहां पर आपको बहुती बढ़िया फ्रेम नजर आ रहा होगा और तीन बराबर साइज के लेंस एक लाइन में आपको नजर आ रहे होंगे यहां दो बराबर साइज के और लेंस काफी जादा उठे हुए हैं पोको एक्सिक्स नियो के जबकि सैमसंग के इतने जाद में आपको में प्रैमरी कैमरा 108 मेगा विक्सल का दिया गया है 2 मेगा विक्सल का डेफ सेंसर कैमरा विद LED फ्लैसलाइट अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा दोनों कंपनियों ने नहीं दिया है फ्रेंट में जो ड्रॉप नॉच है इसके अंदर 13 मेगा विक्सल का सैल्फी कै दोनों smartphone के जो चारो corner है वो rounded है और side panel आपको Poco X6 Neo का मिलेगा बिलकुल flat जबकि Samsung A14 में आपको हलका सा कर भी दिया गया है लग तो flat रहा है लेकिन बीच में काफी ज़ादा उठा हुआ है round type में दोस्तों और यहां पर आपको मिलती है power on की यहीं पर fingerpin sensor दिये गया है प्लस volume rockers और उपर की साइड secondary mic noise cancellation के लिए दोनों smartphone में मिल जाता है प्लस पोको में आपको एक IR blaster भी दिया गया है जिसका use up remote control के लिए कर सकते हो और 3.5 mm का audio jack भी उपर की साइड ही दिया है left side में sim train नजर आ रही है दोनों smartphone की और bottom side में 3.5 mm का audio jack samsung का बाकी दोनों smartphone के primary mic charging jack और speaker दिये गए हैं अब दोनों smartphone तो हमारे already booted हैं सबसे पहले तो इनकी जो brightness है इसे 100% कर लेते हैं ताकि display और अच्छे से हमें देखने को मिल जाए अब आपको करीब से दोनों smartphone की display को display में जो colors है brightness है वो ठीक ठाग आपको मिल जाती है इवन यहां पर जो Poco है इसमें आपको बहुत ही colorful display और इसकी brightness भी काफी ज्यादा लग रही है Samsung के मुकाबले अब दोनों smartphone के edges देखे दोस्तों बिलकुल बैजल लेस्ट डिस्पले के साथ आता है Poco X6 new चारों तरफ से Galaxy A14 में काफी बड़े बड़े बैजल्स आपको देखने को मिलते हैं यह नीचे की चिन तो बड़ी है पर उपर और corner में भी देखे बड़े बड़े बैजल्स दिये गया है जो की काफी वेकार लग रहे है डिस्पले उतनी अच्छी नहीं लग रही जबकि इसकी डिस्पले जेखे पोको की कितनी एट्रेक्टिव लग रही है इसके अलावा दोस्तों अब दोनों स्मार्टफॉन का जो यूजर इंटरफेस है इस स्क्रॉल अप करते ही फॉन में मौझूद सारी एफलिकेशन हमें आपर नजर आ जाती है सैमसंग में तो बहुत ही क्लीन यूई दिय थोड़े बहुत प्री इंस्टॉल अफलिकेशन ही आपको नजर आएंगे ज़्यादा कोई फाल्टु प्रींस्टॉल अफलिकेशन नहीं दिये गए जबकि यह पोको एक्स यूज फाल्टु के ब्लोट वेर गैम स और फ्रींस्टॉल अफलिकेशन से भरा पड़ा है इसमे पोको में आपको 120 Hz का refresh rate भी आ गया है और आप बात करते हैं डिस्प्ले की शुरुवाद Samsung Galaxy A14 5G से करते हैं इसमें आपको मिलती है 6.6 इंच की Full HD Plus PLS LCD के पैनल के साथ डिस्प्ले जिसका Aspect Resort 229, Screen Regulation 1080 x 2408 पिक्सल और फिक्सल दैंसिटी 400 PPI की मिलती है वहीं पर पोको X6 Neo में आपको 6.67 इंच की Full HD Plus AMOLED डिस्प्ले मिलती है और Aspect Resort 229, Screen Regulation 1080 x 2400 पिक्सल पिक्सल दैंसिटी 395 PPI की साथी Corning Gorilla Glass 5 का Production इस फोन में दिया गया है और अब आते हैं दोना स्मार्टफोन की हाइट पर तो 167.7 mm की हाइट आपको Samsung में और 161.11 mm की हाइट मिलेगी पोको में थिकनेस की बात करें तो 9.1 mm की थिकनेस यानि की काफी मोड़ा स्मार्टफोन और यहां पोको दे रहा है मातर 7.7 mm की थिकनेस चलिए वेट भी चग कर लेते हैं Samsung Galaxy A14 जिसका वेट निकल के आता है 200 ग्राम और पोको का वेट देखते हैं तो इसका वेट निकल के आता है 177 ग कर रहे हैं इनका अपडेट आ चुका है Samsung में आपको 15 और 16 के अफडेट भी दिये जाएंगे दो मेजर OS अपडेट दे रही है कंपनी और साती 4 साल के सिक्यूर्टी अपडेट जबकि पोको में आपको 15 तक का अफडेट मिल सकता है और 3 साल के सिक्यूर्टी अपडेट मिल जाएंगे आप प्रोसेसर की बात करें तो दोनों यह स्मार्टफॉन 2.4 गिगार्ट के अक्ता कर प्रोसेसर के साथ आते हैं लेकिन यहां पर Samsung ने अपना खुद का चिपसेट यूज किया है जो है Samsung Exynos 1330 का और पोको में दिया गया है MediaTek Dimensity 6080 का चिपसेट यह बेस्ट है 6 NM के फैब्रिकेशन पर और यह बेस्ट है दोस्तों 5 NM के फैब्रिकेशन पर Mali G608 के ग्राफिक और यहां Mali G57 के ग्राफिक मिलते है RAM यहां पर आपको मिलती है 4GB की यह हमारे पास है 4GB 128GB बेरंट जिसे हमने 1999 रुपय में पर्चेस किया है और इसमें आपको RAM type LPDDR4X दिय गया है expendable memory 1TB तक बढ़ा सकते हैं वहीं पार Poco X6 Neo में आपको 8GB RAM मिलती है LPDDR4X की और 128GB का storage दिया गया है अब एक छोटी सी नजर दोनों स्पार्टफोन के कैमरा पर डालते हैं दोनों स्पार्टफोन के रियर कैमरा को नॉर्मल मूड में हमने open कर लिया तो camera quality तो दोनों स्पार्टफोन में काफी बढ़िया मिल जाती है यहां Poco में आपको AMOLED डिस्पले दी गई है इस पज़ा से colors और boost होते हुआ आपको नजर आ रहे होंगे बाकि 10X तक का zoom support मिल जाता है दोनों स्पार्टफोन में और full zoom quality ज्यादा better तो यहां पर Poco की लग रही है Samsung में भी ब पर भी आपको full SD और SD का support मिलता है 30fps में यहां भी आपको 60fps का support नहीं दिया गया है front selfie camera दोनों स्मार्टफोन के देखें तो बढ़िया है दोनों स्मार्टफोन के front selfie camera ज्यादा अच्छे से natural color तो यहां पर Samsung A14 के camera से आ रहे हैं दोस्तो वीडियो mode में अभी normal mode में आ जाते है आप देखें दोनों स्मार्टफोन के front camera color अलग अलग टाइप के नजर आ रहे होंगे यहां पर थोड़े अलग color यहां पर थोड़े अलग color तो पसंद आपकी matter करती है दोस्तों आप comment box में पर तहिए किसका camera आपको ज़्यादा better लग रहा है तो overall देखा जाए तो दोनों ही smartphone अपनी अपनी business खूबियों के साथ आते हैं कुछ खूबिया है आपर पोको में बढ़िया कुछ samsung में बढ़िया लेकिन बात आती है मैं इन दोनों में से कौन सा smartphone purchase करना चाहिए सबसे पहले तो आप सभी की पसंद मैडर करती है दोस्तों अगर आप पहले से samsung user हो तो आप खरीदने लाइक बन चुका है दोस्तों 13,000 रुपे इसकी प्राइज हो रखिए अगर आपको साड़े 1200 रुपे का discount मिल जाता है SBI कार्ड के थूरू तो यह तो काफी सस्ता आपको मिल रहा है 8GB RAM है इसमें 33W का fast charger है साथ ही आपको इसमें 108 मेगा विक्सल का कैमरा फ्रेंट कैमरा मिलेगा 16 मेगा विक्सल का और कवर भी आपको इसके साथ अलग से पर्चेस करने की जूरत नहीं है एक free applied scratch guard भी इस पर लगा हुआ है जो की काफी time तक चल जाता है बाकी battery भी आपको इसमें 5000 mh की मिलती है उपर से AMOLED डिस्प्ले इसमें दी गई है तो बड़िया फरफेक्ट स्मार्टफॉन है यह जबकि Samsung Galaxy A14 बड़े बड़े बैजल्स वाला स्मार्टफॉन दोस्तो इतन भारी और बड़ा है उपर से इसमें charger आपको अलग से खरीदना पड़ेगा और एक original charger 15 watt तक का चार सपूर्ट करता है यह तो 7800 रुपे तो वो गए 200 रुपे का कवर आएगा 1000 रुपे तो वैसे भी यह महेंगा पड़ रहा है दोस्तो अगर आप इसे 10,000 रुपे में purchase कर ल आएगी बाकि तो अपनी अपनी पस्तन आप कमेंट बॉक्स मत आईए आपको इन दोनों में से कौन सा smartphone बढ़िया लगा कौन सा पर्चिस करना चाहोगे आसा करता हूं मेरे द्वारती की जानकारी आप सभी के जुरूर कुछ ना कुछ काम आएगी जिससे एक नया smartphone पर्च कत नहीं आएगी